नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ कंचन भारद्वाज। और देखिए पेरेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत आ, मतलब बहुत आपने सुना होगा, पेरेंट्स से बहुत सुना होगा, हमारी दादी नानी से बहुत सुना होगा कि जब आप छोटे थे आपका कान बहुत बहता था, बच्चों के कान बहुत बहते हैं। आखिर कान बहना क्या क्या होता है, किसे कहते हैं? और आपने भी ये नोट किया होगा कि हमारे पेरेंट्स या हम कहीं पर सोशल गैदरिंग में जाएं तो अगर बच्चों की बात होती है तो वो लोग बहुत बोलते हैं कि आखिर हमारे बच्चों का कान बहता है, क्यों बहता है और क्या होता है ये कान बहना। तो चलिए आज बात करते हैं इसी पर। देखिए पेरेंट्स, कान बहना कुछ नहीं होता, ये नहीं कि कान बह रहा है तो कान में से कंटिन्यू पता नहीं कुछ आ, बह रहा है, पानी आ रहा है, ऐसा नहीं होता। देखिए कान बहना मतलब ये होता है कि बच्चों के कान में पस पड़ जाती है। जी हाँ, ये बहुत गंभीर समस्या होती है और बच्चों को बहुत परेशान करती है। इसी पे आज हम डिस्कस करेंगे कि आखिर बच्चों का कान बहना जो होता है वो कैसे मतलब ठीक करा जाए और उसके क्या-क्या सिम्टम होते हैं। हम छोटे बच्चे तो मुंह से बताएंगे नहीं कि वो रो के ही बता सकते हैं, और कुछ ऐसे साइंस होते हैं वो देते हैं, तो इससे हम पता कर सकते हैं कि हाँ बच्चों का कान जो हो रहा है उसमें पस पड़ रही है। सबसे पहले जो बच्चा होता है, बहुत छोटा बच्चा होगा तो वो बार बार कान में यूं यूं हाथ करेगा, रोएगा, इधर करेगा उधर। अगर आप उसकी बॉडी कान को टच करेंगे वो टच भी नहीं करने देगा, टच करते ही रोएगा। तो आपको उसी टाइम समझना समझ जाना चाहिए कि उसके कान में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। जब मेरी बेटी छोटी थी तो उसका एक बार क्या हुआ था कि कान बहुत तेज़ तेज़, वो मतलब बहुत छोटी थी, वो हाथ पूरी उंगली भी नहीं, हाथ यूं यूं करती थी। तो मैंने एक बार नोट किया कि मैंने कहा यार पूरी रात हो गई, ये कान ऐसे ऐसे क्यों करी, मैंने देखा भी कुछ नहीं है, रोई तो वो खैर इतनी नहीं थी। फिर जब सुबह होते होते उसके कान में वाइट वाइट चीज़ मतलब कुछ हुआ, मैंने कहा ये क्या है, ये पस है, ये क्या है। फिर मैं डॉक्टर के पास ले गई तो उन्होंने बताया कि आपके बच्चे के कान में पस पड़ गई है। तो उन्होंने एंटीबायोटिक शुरू की, फिर उसके बाद कुछ ड्रॉप्स दी, उसके within three to four days वो ठीक हो गया। तो देखिए ठीक तो हो जाता है, लेकिन हम ऐसी कुछ गलतियां करते हैं जो कि मुझे भी डॉक्टर ने समझाया, कुछ ऐसी गलतियां करते हैं जिससे जो हमें नहीं करनी चाहिए, जो हमें जैसे बच्चों के अगर बार बार पस पड़ता है वो भी खतरनाक साबित हो सकता है। जी हाँ, देखिए जब बच्चा रोए, जब बच्चा कान में खुजली करे तो समझ जाना चाहिए कि हाँ बच्चे के कान में कोई दिक्कत है। और अगर बच्चा आपका छोटा है और तुतला के बोलता है या मतलब बहुत छोटे छोटे वर्ड्स बोलता है कान कान, तो आपको ये नहीं कि इग्नोर करना चाहिए, आपको देखना चाहिए कि आखिर बच्चा कान कान क्यों कह रहा है। और बच्चे के कान में दर्द जब होता है तो वो बहुत रोएगा, कहीं नहीं टिकेगा, कहीं नहीं कुछ, मतलब उसको अच्छा नहीं लगेगा, दूध नहीं पिएगा, कुछ नहीं करेगा। तो आपको नोट करना है, आपको नोट कैसे करना है, बच्चे का हर शरीर का हर एक अंग दबा के यूं यूं करके देखना है कि क्या दिक्कत है। तो जब आप कान पे आएंगे तो बच्चा आप ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्ड करेगा, मतलब कान छूने नहीं देगा या कुछ करेगा, तो आप समझ जाइए। अब आपको यहाँ पर बताती हूँ कि क्या वो गलती है जो कान में पस पड़ जाती है, जिससे कान में पस पड़ती है। कई बार क्या होता है, हम लोग बच्चे को ना सोते टाइम दूध पिलाते हैं। जब बच्चा लेटा होता है तो हम उसे दूध पिलाते हैं और वो दूध मुंह के थ्रू कान में चला जाता है। चाहे वो ब्रेस्ट फीडिंग, वैसे ब्रेस्ट फीडिंग का हो तो इतना नुकसान नहीं देता, ठीक है, वो नुकसान नहीं देगा, वो तो बल्कि अच्छा ही होता है। लेकिन अगर आप ऊपर का दूध पिला रहे हैं और वो बच्चे को कान में चला जाता है, मुंह के ऐसे बाहर से जैसे पी रहा है, बच्चे ने छोड़ दिया, सांस छोड़ दिया और निप्पल के थ्रू यहाँ से ऐसे चला गया, तो वो जो दूध होता है बच्चे के कान में जमा होते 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 वो infection कर देता है और वो पस पड़ जाता है। इसीलिए बच्चे के कान में पस पड़, उससे पस पड़ जाती है, इसीलिए इसी को कहते हैं कान बहना। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। साथ ही आपको ये भी ध्यान रखना है कि बच्चे को जब नहलाएं तो कान में पानी ना जाए। आप जब नहलाएं ना बच्चों को तो कान ऐसे ऐसे या तो बंद कर दें, नहीं तो क्या होता है एक ईयर बर्ड आते हैं, प्लग आते हैं, ईयर प्लग आते हैं, वो बच्चे के कान में आप लगा के नहला सकते हैं। और साथ ही आप बच्चों के कान को कभी भी ईयर बड या किसी पिन या किसी उससे बिल्कुल भी साफ़ ना करें प्लीज़, क्योंकि क्या होता है बच्चों को कई बार क्या होता है ना, गंदी चीज़ें हम ईयर बड हो गया कुछ भी हो गया गंदा होता है उसको कान में डालते हैं तो बच्चों को infection हो सकता है, प्लस बच्चे को चोट भी पहुँच सकती है और चोट रख चोट जैसे जैसे वो पकती रहेगी तो वो infection हो जाता है। तो हमें ये सब चीज़ें नहीं करनी और जब बच्चा ऐसा कोई साइन दे तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। तो देखिए आज हमने आपको बताया कि कान बहना क्या होता है, साथ ही बच्चा क्या ऐसे साइन देता है, और सबसे बड़ी बात हमने ये बताई कि क्या ऐसी गलती है जो हम करते हैं जिससे बच्चों के कान बहते हैं। तो आगे से आप भी ध्यान रखिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही।